नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे sarkarinaukriexams पर। दोस्तों, क्या आपने panchayat वेब सीरीज देखी है? उस यूपी के बलिया जिले के छोटे से गांव फुलेरा की बड़ी कहानियों ने हम सबके दिल को छू लिया है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि हमारे Panchayat Sachiv यानी अभिषेक त्रिपाठी जी की salary कितनी होती है? आज हम जानेंगे एक Panchayat Sachiv की salary, प्रमोशन, सुविधाएं और चुनौतियां क्या-क्या होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Panchayat वेब सीरीज में हम देखते हैं कि अभिषेक त्रिपाठी गांव में हर काम करते हैं, चाहे वे बिजली के बिल की समस्या हो, सीसीटीवी कैमरा लगवाना हो या पानी के टंकी की सफाई। एक Panchayat Sachiv की नौकरी उतनी आसान नहीं होती जितनी दिखाई देती है। Gram Panchayatsachiv राज्य स्तरीय सेवा परीक्षा के माध्यम से चुने गए अधिकारी होते हैं और उनकी प्राथमिक भूमिका गांव की प्रगति और विकास करना होता है। इसके साथ ही साथ राज्य और सरकारी नीतियों के बारे में जनता को सूचित करना शामिल है। Panchayat Sachiv के लिए वेतन सीमा उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ के बीच होती है, जो सातवें वेतन आयोग के अनुसार निर्धारित है। अब हम बात करेंगे इस salary में क्या-क्या शामिल होता है। वे वेतन स्तर दो श्रेणी में आते हैं, जिसमें पीबी वन का वेतन बैंड पाँच हजार दो सौ रुपये से लेकर बीस हजार दो सौ रुपये तक है। इस पद के लिए Grade Pay उन्नीस सौ रुपये है और वेतनमान उन्नीस हजार नौ सौ रुपये से तिरसठ हजार दो सौ रुपये तक। बेसिक salary के अतिरिक्त Panchayat Sachiv को कई प्रकार के भत्ते भी मिलते हैं, जैसे महंगाई भत्ता डीए भी मिलता है, जो वर्तमान में मूल वेतन का पचास प्रतिशत है, जो नौ हजार नौ सौ पचास रुपये है। हाउस रेंट अलाउंस एचआरए मूल वेतन का नौ से सत्ताईस प्रतिशत है, जो कुल सत्रह सौ इक्यानवे से चौवन सौ रुपये तक हो सकता है। डीए और एचआरए के अलावा ट्रेवल अलाउंस, मेडिकल अलाउंस और स्पेशल ड्यूटी अलाउंस भी मिलते हैं। Gram Panchayatsachiv भविष्य निधि पीएफ में दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी रुपये और राष्ट्रीय पेंशन योजना एनपीएस में दो हज़ार सात सौ छियालीस रुपये का योगदान भी करते हैं। इन घटकों को ध्यान में रखते हुए Gram Panchayatsachiv के लिए शुरुआती वेतन लगभग सत्ताईस हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये प्रति माह है और तीन लाख तीस हज़ार सालाना salary होती है। एक Panchayat Sachiv का काम सिर्फ कागजों तक ही सीमित नहीं होता है। वे गांव के विकास और खुशहाली के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, चाहे वह गांव की सड़कों की मरम्मत हो या किसानों की समस्याओं का समाधान। दोस्तों, Panchayat Sachiv की नौकरी में चुनौतियां बहुत हैं, लेकिन जो संतोष और स्नेह उन्हें गांव वालों से मिलता है वो किसी salary से कम नहीं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Panchayat Sachiv के प्रमोशन के बारे में।
Panchayatsachiv पद पर सेवा की एक निश्चित अवधि पूरी करने के बाद, जो राज्य के आधार पर 18 से 15 वर्ष तक होती है, पहले प्रमोशन के बाद Gram Panchayatsachiv को Panchayatsachiv ग्रेड टू पर पदोन्नत कर दिया जाता है। ग्रेड टू पोस्ट पर मूल वेतन पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये से इक्यासी हजार एक सौ रुपये प्रति माह तक होता है और अगला प्रमोशन ग्रेड थ्री पोस्ट पर होता है, जिसका मूल वेतन पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार चार सौ रुपये प्रति माह होता है। Panchayatsachiv के प्रमोशन के साथ साथ salary और जिम्मेदारियां भी बढ़ती हैं। Panchayatsachiv की नौकरी केवल दफ्तरी काम तक सीमित नहीं है, बल्कि इसमें गांव की असली समस्याओं का हल निकालना भी शामिल है। गांव में काम करते समय उन्हें ग्रामीण की समस्याओं से जूझना पड़ता है, उनके साथ तालमेल बिठाना पड़ता है और कई बार राजनीतिक दबाव का भी सामना करना पड़ता है। ये सब उनके काम का एक हिस्सा है। तो अगली बार जब आप panchayat वेब सीरीज देखें तो याद रखें कि हर Panchayatsachiv के पीछे एक कहानी है, एक संघर्ष है और एक सेवा की भावना है। उनकी salary भले ही सीमित हो, लेकिन उनकी भूमिका और योगदान अमूल्य है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।